नमस्ते दोस्तों, सबसे पहले आपको जय श्री राम। और हम बात करते हैं दोस्तों शैतान के बारे में। शैतान जो फिल्म आने वाली है उसके बारे में, जो उसका टीज़र है उसके बारे में बात करेंगे। देखो भाई क्या है, अभी वो थोड़ा सा झगड़ों को मिटा दो, मतलब B M C M versus Maidaan भी होने वाला है, बाद में सिंघम अगेन को अब कुछ लोग सपोर्ट नहीं करने वाले हैं, पुष्पा को करेंगे, वो भी छोड़ो, रेड टू को भी थोड़ा सा बाजू रखो, औ-, औरों में कहा दम था को भी थोड़ा बाजू रख के हम एक ही फिल्म के बारे में अपडेट यहाँ पे अभी बात करते हैं, क्योंकि फिर तो भाई टॉपिक बहुत बड़ा है और झगड़े बहुत होना बाकी है। नहीं होना बाकी इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जब कोई मूवी क्लैश होगी B M C M versus Maidaan for example, शायद झगड़ा तो होके रहेगा और मतलब वो तो ऑटोमेटिक फ़ैन वॉर चलेगा। और अब उसमें मैं फ़ैन वॉर को भी किसी को रोक नहीं पाऊँगा भाई कि नहीं नहीं यार तुम मत करो, तुम समझने की कोशिश करो, क्योंकि अब बात ही नहीं रह बची ना। बोनी कपूर ने जो गेम खेला है वो इतना ख़तरनाक खेला है कि अक्षय वर्सेस अजय वाला जो एंगल है वो चालू रहेगा। हाँ, क्योंकि देवरा पोस्टपोन होने के चांसेस है तो शायद मैदान का शिफ्ट हो जाएगा रिलीज डेट, तब शायद ये चुप रहेंगे। लेकिन तब तक ये लोग हाइप के लिए, जो बोनी कपूर हाइप कराने की कोशिश कर रहा है, शायद उसमें वो सक्सेसफुल हो जाएगा। और क्या पता है अजय वर्सेस अक्षय के जो फैंस हैं उनमें आपस में झगड़े भी बन जाएंगे, पर वो बाद में की बात है। अभी बात करते हैं कि शैतान के साथ क्या हो सकता है, शैतान का टीजर क्या है। देखो दोस्तों, ट्वेंटी थर्ड यानी कि अकॉर्डिंग टू एक रिपोर्ट जो था उसमें ये बोला जा रहा है कि कल इसका टीज़र आ सकता है, लेकिन not confirm yet. हालांकि ये बात तो कंफर्म है कि Fighter जो मूवी आने वाली उसके साथ इसका टीज़र थिएटर में देखने को मिलेगा along with B M C M teaser. बड़े मियाँ छोटी मियाँ का भी टीज़र देखने को मिलने वाला है उसी दिन थिएटर्स में। हालांकि उसका कंफर्म रिलीज डेट है ट्वेंटी फोर कि उसका वो यूट्यूब पे कंफर्म आएगा, पर तेईस तारीख को जो मूवी आने वाली है, मतलब सॉरी जो टीज़र आने वाला है, अकॉर्डिंग टू अपडेट्स रिपोर्ट्स कि शैतान का टीज़र आ सकता है, क्योंकि शैतान पहले भी आ रही है। तो अब वक्त बताएगा, मैं इंतज़ार करूंगा यूट्यूब पे आ, कि कब आएगा कब नहीं। और दूसरी बात, एक बात बोल रहा हूँ मैं, शैतान भले ही कम बजट की फिल्म है, लेकिन उसको ना इतना कम छोटी फिल्म समझो मत यार। वो पनोरमा स्टूडियोज़ की फिल्म है मेरे भाई। और जो गुजराती फिल्म थी ना, वो इतनी बाप लेवल का उसका था, मतलब कंटेंट था ना कि आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। हाँ ठीक है, ये पाँच सौ करोड़ वाली नहीं होगी, पर साठ सत्तर करोड़ में बनी हुई मूवी जब दो सौ ढाई सौ करोड़ करती है तो जो प्रॉफिट होता है ना वो बहुत तगड़ा होता है। वो वाली फिल्म रही है, इसमें कंटेंट बहुत खतरनाक है। और हॉरर कॉमे-, कॉमेडी तो नहीं है, हॉरर ड्रामा और इस टाइप का बहुत कम बनता है, बॉलीवुड तो भूल ही चुका है। तो भाई ये भट्ट कैंप वगैरह से आगे जाओ ज़रा, ये सच में एक अच्छा कंटेंट वाली फिल्म है। ब्लैक मैजिक, वशीकरण, वश, यही इसको लेके हमेशा आपने सुना होगा। पहले इसका नाम वश ही रखने वाले थे, बाद में इनका प्लान था ब्लैक मैजिक रखे, बाद में वशीकरण रखे, एंड इन दी एंड इन लोगों ने शैतान रखा। तो देखते हैं क्या होता है। आर माधवन का कैरेक्टर I think negative है, अजय देवगन का पॉजिटिव कैरेक्टर है, और वो लड़की का जो कैरेक्टर है ना वो मेन कैरेक्टर है। जो छोटी वो जो मेन लड़की दिखाई है ना वो गुजराती मूवी में भी थी। भाई तबाही होगी ये फिल्म, मतलब इसको ना मैं यही कहूँगा उसको छोटी फिल्म मत समझो यार, ये कंटेंट वाली फिल्म है। बाकी फिल्मों के बारे में बाद में करेंगे बात, क्योंकि अभी <laughs> झगड़ा वगड़ा वाला जो एंगल, क्योंकि यार वो हो रहा है जब से वो अब क्लैश, हालांकि इन लोगों ने इतना अच्छा दिमाग लगाया है कि अभी तक एक भी बार ऐसा नहीं बोला गया है कि मैदान का रिलीज डेट क्या है, सिर्फ अप्रैल ऐसा बोला गया है, डेट नहीं दिया है, लेकिन फिर भी झगड़े लगाने का अच्छा दिमाग लगाया है बोनी कपूर ने। भाई अप्रैल में और भी फ्राइडेज वगैरह आ सकते हैं, पर नहीं, इन्होंने जानबूझ के वो हाइप, मुझे तो लगता है हाइप मिल जाएगी और बाद में रिलीज डेट शिफ्ट हो जाएगी। मैदान इतनी बार कन पोस्टपोन हुई है ना कि भरोसा ही नहीं कि कब आएगी। देखते हैं क्या होता है। बाय the way अभी शैतान को लेके जो अपडेट थी सोचा आपके साथ शेयर करूँ। शेयर कीजिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। आपको क्या लगता है, क्या शैतान ब्लॉकबस्टर होगी या नहीं, कमेंट्स में बताइए।